Mahesh Bhatt के नए ट्वीट ने फिर से बवाल मचाया है। दरअसल कल उन्होंने एक कंकाल की तस्वीर डाली थी और दो कुछ ऐसे मैसेज सोशल मीडिया पर लिखे थे जिसके बाद जो है उनको फिर से ट्रोल किया गया। आज उन्होंने फिर से कुछ ऐसी तस्वीर डाली है और फिर से जीने मरने की बातें की हैं कि सोशल मीडिया पर फिर से उन्हें ट्रोल किया जा रहा है। क्या लिखा है उन्होंने, कौन सी तस्वीर डाली है, मैं heena kumawat आपको film window पर बताऊंगी। लेकिन अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए। भट्ट साहब ने कुछ घंटों पहले इस तस्वीर को पोस्ट किया है। एक घड़ी है जो आसमान से लटक रही है और उसमें बस बारह बजने ही वाले हैं और नीचे एक इंसान है, आदमी है जो उसमें घंटा बजा रहा है। लेकिन इस तस्वीर के साथ जो लिखा हुआ मैसेज है, think of yourself as dead, you have lived your life, now take what's left and live it properly. तो आप समझ ही गए होंगे वो क्या बोलना चाह रहे हैं कि सोचिए अब आप मर चुके हैं, आपने अपनी जिंदगी जी ली है, अब जो बचा है उसके बारे में सोचिए और उसको जो है अच्छे से एंजॉय कीजिए, उसको प्रॉपरली जिए। Think of yourself as dead, you have lived your life, now take what's left and live it properly. और इसके बाद जो है लोगों ने जिस तरह का उन्हें जवाब दिया है, but you are not supposed to be a drive for someone to commit suicide ना, give space to others too. You have lived your life, married twice and dated many, but Sushant was also supposed to live his life. Nepotism took his life away. Alisha बा लिखती हैं, इस ठरकी के लिए भी तो कोई ट्रेंड चलाओ, करण और सलमान को एक दिन ऑफ दो, अब इसको बताते हैं। एक और लिखते हैं, दरअसल बहुत सारे मैसेजेस आए हैं, पहली फुर्सत में निकलो, don't use abuse language भाई, you are not disrespecting him but yourself. तो इस तरह के how do you have the audacity to post anything, just get out of all social networking sites, no one wants to see or hear you anymore, shut the nonsense. तो इस तरह के बहुत सारे जो पोस्ट आए हैं वो जो भी लिखते हैं उसके बाद जो है उनके नीचे जो है बहुत सारे लोग उनको कमेंट में इस तरह की बातें लिखते हैं। और फिर से अगर मैं कहूँ तो महेश भट्ट को फिर से सोशल मीडिया पर लोगों ने ट्रोल कर दिया। दरअसल ये सब शुरू तब हुआ जब एक इंटरव्यू बाहर आया जिसमें कहा गया कि महेश भट्ट ने sadak two के लिए सुशांत सिंह राजपूत का ऑडिशन लिया था, लेकिन वो फिल्म अभी आदित्य रॉय कपूर कर रहे हैं। लेकिन साथ में ही उनके यहाँ काम करने वाली एक राइटर ने एक इंटरव्यू दिया जिसमें उन्होंने ये खुलासा किया कि महेश भट्ट ने सुशांत सिंह राजपूत से मिलने के बाद ही ये बात बोल दी थी कि इसका जो है परवीन बॉबी जैसा हाल हो रहा है और रिया को उन्होंने ये सलाह दी थी कि तुम इसको छोड़ के चली जाना, नहीं तो तुम्हारा मानसिक संतुलन भी बिगड़ जाएगा। और रिया के साथ जो महेश भट्ट की तस्वीरें वायरल हुई थी उसके बाद भी जो है महेश भट्ट को लेकर बहुत ही ज़्यादा बवाल मचा था और सोशल मीडिया पर इस बात की मांग की गई थी कि उनके भी कनेक्शन को चेक किया जाए। तो आज भी जब उन्होंने ये तस्वीरें डाली हैं, फिर जीने और मरने की जब बात की है, तो फिर से सोशल मीडिया पर उन्हें जो है ट्रोल कर दिया गया है।